Hello everyone, welcome to Nayra study. अब आप सब कैसे हैं? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे और अपनी स्टडी को कंटिन्यू कर रहे होंगे। फ्रेंड्स, आज के लेक्चर में हम लोग देखेंगे 2024 का संस्करण Pawan Series और सब्जेक्ट की बात की जाए तो सामाजिक अध्ययन का कक्षा शिक्षण, इसके वस्तुनिष्ठ टाइप क्वेश्चंस की सीरीज को कंटिन्यू कर रहे हैं। उनको आज हम और भी कंटिन्यू करेंगे और उससे पहले की वीडियोस को देखने के लिए आपको प्लेलिस्ट में जाना रहेगा, जहां पर आपको आ, सारी जो सीरीज हैं वो आपको प्रोवाइड हो जाएंगी, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी हमारे चैनल पर विजिट किया है और हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कोई भी नोटिफिकेशन हो वो आप तक पहुंच सके, ठीक है ना। तो चलते हैं आज की सीरीज़ का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन आपका हो जाता है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो का मुख्यालय स्थित है। अब देखिए, इसमें कई क्वेश्चंस बन सकते हैं। किस तरह से क्वेश्चंस बनेंगे, जैसे भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन को और क्या कहते हैं तो इसरो, या आईएसआरओ इसरो को और किस नाम से जाना जाता है तो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, ठीक है। यहां तक आपका हो गया। उसके बाद इसरो का गठन कब हुआ, या आपसे पूछ लिया जाए भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का गठन कब हुआ, तो इसकी आप बात करेंगे। तो इस तरह से देखिए एक ही क्वेश्चन में आपके कितने क्वेश्चंस निकल आए। तो आपको क्या है, चीज़ों को डिटेल में जानना रहेगा क्योंकि ये ज़रूरी रहता है। ऐसा नहीं है कि आपने DELED 1st semester को क्लियर कर लिया उसके बाद आपकी नैया पार हो गई, ऐसा तो नहीं है। First semester, second semester, third semester, fourth semester, उसके बाद आपको सीटेट क्लियर करना रहेगा, उसके बाद और भी आपको एग्जाम देने रहेंगे। तो चीज़ों को जो है आप लोग क्या करें, डिटेल में पढ़ने की हैबिट डालें, क्योंकि यही इसी तरह के क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है ना। तो चलते हैं, देख लेते हैं। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो का मुख्यालय स्थित है, कहाँ स्थित है? केरल में स्थित है या कर्नाटक में या पश्चिम बंगाल में या मध्य प्रदेश में? तो इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो कर्नाटक हो जाता है, ठीक है ना। यानी भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो का मुख्यालय कर्नाटक राज्य के बंगलोर में है। अब देखिए यहाँ पे एक क्वेश्चन और भी बन सकता है कि आपसे ऑप्शन में दे सकते हैं बंगलोर भी दे सकते हैं, यानी बैंगलोर भी दे सकते हैं या कर्नाटक भी दे सकते हैं। आपने कर्नाटक पढ़ा और बैंगलोर को नहीं, अब आप क्या है कंफ्यूज हो गए, या आपने बैंगलोर को पढ़ा कर्नाटक को नहीं, तो आप कंफ्यूज हो गए कि हमने तो बैंगलोर पढ़ा था, यहाँ पे कर्नाटक है, यानी ये नहीं। मगर आपको चीज़ें पता होनी चाहिए, ठीक है। तो कर्नाटक राज्य के बैंगलोर में है और इसका गठन कब हुआ, गठन की बात की जाए तो 1969 हो जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ तक क्लियर हो गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन आपका हो जाता है, भारत में कितने प्रतिशत वन क्षेत्र होना आवश्यक है, यानी कि कितने क्षेत्र में वन जो है उनका होना ज़रूरी है? तो 33.2 प्रतिशत या 33.3 प्रतिशत या 33.4 प्रतिशत या 33.5 प्रतिशत। तो अगर बात की जाए यहाँ पे राइट आंसर कौन है, तो इसमें बी ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। और जबकि अगर बात की जाए कि हमारे देश में वन है कितने, तो 19.5 प्रतिशत भाग पर ही वन है, जो क्या है, जो दुख का आशय है, है ना, ये चिंता की बात है। उसके बाद आपका हो जाता है ग्राम पंचायत का गठन कम से कम कितनी आबादी वाले गांव में किया जाता है, तो 1000 या आपका हो जाता है 1100 या 1200 या 1300। तो इसमें जो आपका राइट आंसर हो जाता है वो 1000, यानी 1000 आबादी वाले गांव में क्या होता है, ग्राम पंचायत का गठन होता है। उसके बाद क्वेश्चन आपका हो जाता है ग्राम पंचायत समिति के सदस्य के लिए आयु सीमा है, तो कितनी आयु सीमा है, तो यहाँ पे आपका हो जाता है 20 या बा ऑप्शन में है 21 या सा ऑप्शन में है 22 या दा ऑप्शन में 23, इसमें से कौन सा सही है? तो 21 वर्ष, और जिसको संविधान द्वारा निर्धारित किया गया है, ठीक है ना, तो 21 वर्ष यानी बा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। क्षेत्र पंचायत अध्यक्ष को क्या कहते हैं, तो बीडीओ कहते हैं या ब्लॉक प्रमुख कहते हैं या आ और बा दोनों सही या इनमें से कोई नहीं। अब इस तरह का क्वेश्चन आया, आप बड़े कंफ्यूज कि या तो ये सही होगा और आ और बा दोनों सही होंगे या दोनों गलत होंगे, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इस तरह के क्वेश्चंस को इसमें जब आप करिएगा यानी सॉल्व करिएगा तो थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगा के सॉल्व करिएगा, क्योंकि जो आसान लगते हैं वही सबसे ज़्यादा टफ होते हैं, उसी में सबसे ज़्यादा गलतियां होती हैं। तो यहाँ पे आपका हो जाता है क्षेत्र पंचायत अध्यक्ष को क्या कहते हैं, तो ब्लॉक प्रमुख कहते हैं, यानी कि बा ऑप्शन आपका राइट हो गया। और जो आप सोच रहे थे माइंड में कि हो सकता है इनमें से कोई नहीं, ये राइट हो या आ और बा दोनों सही हो, ये आपके गलत हो जाते हैं, ठीक है ना। और यहीं पे घुमा देते हैं, फिर इसी में क्या होता है, गलतियां हो जाती हैं। उसके बाद आपका क्वेश्चन है ग्राम पंचायत कार्यकाल होता है, यानी ग्राम पंचायत का कार्यकाल होता है कितना, तो इसमें 7 वर्ष है, 6 वर्ष है, 5 वर्ष है या 4 वर्ष है। तो राइट आंसर की तरफ चलते हैं। आंसर आपका हो जाता है सा ऑप्शन, यानी कि 5 वर्ष ये आपका राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी ग्राम सभा की कुल जनसंख्या 3000 है तो ग्राम पंचायत की सदस्य संख्या होगी कितनी है, 15 होगी या 13 होगी या 11 होगी या 9 होगी, ठीक है। तो इसमें पहले समझ लेते हैं, जैसा कि आपके ऑप्शन में 13 दिए हुए हैं, ठीक है ना। क्या कह रहे हैं, यदि किसी ग्राम सभा की कुल जनसंख्या जनसंख्या 3000 है तो ग्राम पंचायत की सदस्य संख्या कितनी होगी, तो देखिए बा ऑप्शन यानी आपका राइट है, है ना, इस तरह से राइट है। अभी चीजों को डिटेल में समझिए, फिर इसमें देखिए कौन सा ऑप्शन जो है राइट है। अभी यहाँ पे सीरीज के अकॉर्डिंग हमने इसको राइट कर दिया, ठीक है। अब इसको समझ लेते हैं।
ग्राम सभा में एक हजार की आबादी पर कितना, तो एक हजार की आबादी पर क्या होता है, एक, एक हजार आबादी तक में तो एक ग्राम पंचायत, ठीक है ना, कितना, तो एक ग्राम पंचायत सदस्य, यहाँ पे लिख लेते हैं एक ग्राम पंचायत सदस्य। और अगर बात की जाए दो हजार की आबादी की, तो दो हजार की आबादी में क्या होता है, ग्यारह सदस्य। क्या होता है, ग्यारह सदस्य। और तीन हजार की बात की जाए तो क्या होगा, तीन हजार की आबादी तक होता है पंद्रह सदस्य होते हैं। कितने सदस्य होते हैं, तो पंद्रह सदस्य होते हैं। तो इस अकॉर्डिंग आपका जो आ ऑप्शन है वो राइट है, ना कि बा ऑप्शन, क्योंकि ये हम आपको साथ में बताते हुए चलते हैं कि सीरीज में मिसप्रिंट की वजह से ऐसा हो जाता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं, वो तो आपको भी थोड़ा सा समझना रहेगा। ये नहीं है कि आपने सीरीज को ही बता दिया कि वो नहीं, ये या तो ये सही है या तो ये गलत, ऐसा नहीं है। चीज़ें क्योंकि आपको पढ़नी है, है ना, तो आप भी थोड़ा सा ध्यान दीजिए, क्योंकि यहाँ पे देखिए जैसे बा था तो आपने क्या किया, सीरीज में बा है तो हम बा ही टिक करेंगे, ऐसा नहीं होता है। आपका जो राइट है वो आपका आ है और यही आपका सही है। और हो सकता है क्वेश्चन ये ना पूछकर तीन हजार ना पूछकर एक हजार क्वेश्चन में आ जाए या दो हजार क्वेश्चन में आ जाए, तो एक हजार आए तो एक और दो हजार आए तो ग्यारह, ध्यान दीजिएगा, और तीन हजार आए तो पंद्रह, ठीक है। तो इस अकॉर्डिंग आपका आ ऑप्शन राइट हो जाता है। नगर पालिका परिषद का कार्यकाल होता है, कितना होता है, तीन वर्ष होता है, चार वर्ष होता है, पांच वर्ष होता है या छह वर्ष होता है। तो आपका 107 नंबर का जो इसमें आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा पांच वर्ष, यानी कि सा ऑप्शन राइट हो जाएगा। यानी नगर पालिका परिषद का कार्यकाल कितना होता है, तो पांच वर्ष होता है, ठीक है ना। नगर निगम के सदस्यों की संख्या होती है तो 50 से 110 होती है, या 60 से 110 होती है, या 70 से 110 होती है, या 40 से 110 तक होती है। तो इसमें आप जो आपका बा ऑप्शन है वो उस पर आप टिक कर सकते हैं, क्योंकि 60 से 110 यहाँ पे आप इसको टिक कर सकते हैं, ठीक है। अब आपका क्वेश्चन है सड़क यातायात के प्रमुख नियम हैं, क्या नियम है, तो सड़क पर सदैव अपनी बाईं ओर चले, बिल्कुल सही है। महानगरों के चौराहे पर ट्रैफिक सिग्नल देखकर चौराहा पार करें, ये भी आपका सही है। रात में वाहन चलाते समय संकेतक का प्रयोग अवश्य करें, बिल्कुल सही है। इसका मतलब जब सभी सही हैं तो उपरोक्त सभी यानी दा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा, यही यही ऑप्शन आपका राइट है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन आपका हो जाता है अर्थशास्त्र का जनक किसे कहा जाता है।
जे के मेहता को, या अल्फ्रेड मार्शल को, या एडम स्मिथ को, या अमर्त्य सेन को। तो इसमें आपका जो राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है एडम स्मिथ को, यानी कि आपका सा ऑप्शन राइट हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन आपका है इकोनॉमिक्स ऑफ वेलफेयर के लेखक हैं, कौन है लेखक? जे के मेहता, पीगू, मार्शल या रॉबिन्स। तो इसमें देखिए फिर से वही दिक्कत आई है थोड़ी सी कि आपका जो सीरीज में आंसर दिए हैं वो आ दिए हैं, यानी जे के मेहता, लेकिन आपका जो राइट आंसर है वो पीगू है, यानी कि आपका जो बा ऑप्शन है वो राइट है। उसके बाद और आप खुद से चेक कर सकते हैं कि कहाँ पर क्या चीज़ें सही हैं, क्योंकि कुछ काम अपने आप से भी करना चाहिए, वो भी ज़रूरी होता है। सेल्फ डिपेंड थोड़ा सा हो तो वो भी बहुत ज़्यादा चीज़ें सही हो जाती हैं, है ना। तो आप लोग भी देख लीजिएगा। अर्थशास्त्र का विज्ञान है, ये कथन है किसका है? तो एडम स्मिथ का, रॉबिन्स का, जे के मेहता का या मार्शल का। तो 112 जो है ये इसमें हम बात कर लेते हैं कि प्रसिद्ध अर्थशास्त्री एडम स्मिथ ने अगर सन की बात की जाए तो 1776 में प्रकाशित अपनी पुस्तक an inquiry into the nature and the causes of the wealth of nations में अर्थशास्त्र को धन का विज्ञान माना है। किसने माना है? एडम स्मिथ, यानी आपको आंसर भी मिल गया, आ, ऑप्शन आपका राइट हो जाता है, ठीक है ना। क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अमर्त्य सेन को नोबेल पुरस्कार कब मिला? उन्नीस सौ सत्तानवे, उन्नीस सौ अट्ठानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे या 2002 में मिला, ठीक है। तो देख लेते हैं आंसर। तो अमर्त्य सेन कौन थे? तो अमर्त्य सेन के अर्थशास्त्र में योगदान के लिए, किसमें? तो भाई जब किसी चीज में योगदान दिया जाता है तभी तो पुरस्कार मिलते हैं। और नोबेल पुरस्कार कब मिलता है? जब किसी चीज में योगदान होता है, है ना। तो अमर्त्य सेन के अर्थशास्त्र में योगदान के लिए उन्हें कब मिला? तो 1998 में आर्थिक विज्ञान में नोबेल पुरस्कार मिला था। किसमें मिला था? तो आर्थिक विज्ञान में। तो यहाँ पे 1998 कहाँ पे है? तो आपका बा ऑप्शन है, है ना। तो यही आपका राइट हो जाता है। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन आपका हो जाता है इतिहास घटनाओं या विचारों की उन्नति का सुसंबद्ध विवरण है, ये कथन है प्रोफेसर घाटे का, प्रोफेसर कौर का या पंडित जवाहरलाल नेहरू का या रैप्सन का। तो इसमें रैप्सन यानी कि द ऑप्शन राइट हो जाता है। पहिए का आविष्कार हुआ था तो नौ पाषाण काल में हुआ था, पुरा पाषाण काल में हुआ था, मध्य पाषाण काल में हुआ था या ताम्र पाषाण काल में हुआ था, यानी कब हुआ था? तो आपका हो जाता है ऑप्शन आपका जो हो जाता है वो आ ऑप्शन हो जाता है, यानी नवपाषाण काल में पहिए का आविष्कार कब हुआ, तो नवपाषाण काल में। और अगर बात की जाए कि पहिए का आविष्कार किसने किया, तो शायद ही कभी इसका पता चल पाए, है ना। और कहते हैं कि 3400, कहीं कहीं पे आपको लिखा मिल जाएगा 3400 और कहीं कहीं पे आपको लिखा मिल जाएगा 3500। ईसा पूर्व से पहले यानी पहिए के असंख्य सबूत मिले हैं, यानी असंख्य का मतलब ये हो जाता है कि जिनकी कोई गिनती नहीं है, है ना। तो असंख्य पहिए के सबूत मिले हैं और कहाँ, तो प्राचीन मेसोपोटामिया में पाए गए हैं। तो इस तरह से आपका जो आंसर हो जाता है नवपाषाण काल। और पहिए का आविष्कार क्यों हुआ था भाई? पहिया जब आविष्कार इसका हुआ तो क्या हुआ कि एक चीज को एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाने के लिए, यानी ढोने के लिए क्या करते थे कि पहिए से लुढ़का लुढ़का कर, यानी कि फिर उसके बाद क्या हुआ, चीज़ों का आविष्कार होता गया। फिर उसके बाद उसमें एक पशु को भी लगाया गया और पशु पशु उसको खींचता था। जैसे बैलगाड़ी आपने देखी होगी तो बैलगाड़ी में होता नहीं, बैल खींचता है। तो ऐसे अब पहिए क्या होते हैं, प्लास्टिक के, रबड़ के, इन सब चीज़ों के। तब काहे का बना था, तो पहले मिट्टी का, फिर पत्थर के, तो इस तरह से स्टार्टिंग हुई। तो यानी ये नवपाषाण काल में इसकी स्टार्टिंग हुई। यानी मनुष्य क्या था, स्टार्टिंग से ही कैसा था कि उसको जिस चीज़ की ज़रूरत होती थी। भाई आविष्कार क्यों होता है, किसी भी चीज़ की ज़रूरत पर ही आविष्कार होता है कि किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ी, अब इंसान में माइंड है कि हमें ये चीज़ का आविष्कार करना चाहिए क्योंकि लोगों को इस चीज़ की आवश्यकता है। ये ज़्यादातर इंसान अपने पे वो चीज़ कर लेता है कि हमें इस चीज़ की आवश्यकता है या दुनिया में इस चीज़ की आवश्यकता है, तो आविष्कार हो जाता है। तो यही था। तो यहाँ पे जो आंसर हो जाता है नवपाषाण काल, ये आपका राइट हो जाता है। उसके बाद है साम का अर्थ है, तो साम का अर्थ क्या है, यज्ञ है, मंत्र है, स्तुति है या गान है। तो आपका जो राइट आंसर हो जाता है, राइट आंसर की तरफ चलते हैं, तो इसमें आपका गान हो जाता है, यानी साम का अर्थ क्या है, तो गान है, यानी कि द ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। वेदांक कितने हैं, तो वेदांकों की अगर बात की जाए तो 7 हैं या 6 हैं या 5 हैं या 3 हैं, तो कितने हैं, तो वेदांक आपके कुल मिला के देखिए यहाँ पे आपका 117 नंबर का जो आंसर है उसको हम लोग देख लेते हैं, 6 हो जाते हैं। कितने वेदांक कितने हैं, तो 6 हो जाते हैं। कौन कौन से हो जाते हैं, तो शिक्षा हो जाता है, लिख देते हैं यहाँ पे शिक्षा हो जाता है, और क्या हो जाता है, और कल्प, शिक्षा, कल्प, व्याकरण, व्याकरण, और आपका हो जाता है ज्योतिष। क्या हो जाता है, ज्योतिष, ज्योतिष, छंद और क्या हो जाता है, और निरुक्त, निरुक्त हो जाता है, ठीक है ना। तो ये आपके क्या हो जाते हैं, ये वेदांग हो जाते हैं। छः। उसके बाद क्वेश्चन आपका हो जाता है, सिंधु घाटी के निवासियों का मुख्य भोजन क्या था? तो सिंधु घाटी के निवासियों का मुख्य भोजन गेहूं, चावल, जौ, क्योंकि उस वक्त क्या था कि खेती करना सीख गए थे ना मनुष्य, तो ये सभी चीजें क्या हो जाती हैं, सिंधु घाटी के मुख्य भोजन हो जाते हैं, यानी उपरोक्त सभी। और मुख्य रूप में क्या खाया जाता था, तो गाय, भैंस, है ना, इनका मांस भी खाया जाता था भोजन के रूप में। तो ये सब चीजें हो जाती हैं, ध्यान रखिएगा इन सब चीजों का, क्योंकि हो सकता है ऑप्शन में भी इस तरह से भी गेहूं, चावल, जौ भी पूछ लिया जाए और मांस भी पूछ लिया जाए, तो ये सभी चीज़ें खाई जाती थी। विश्व का सबसे गहरा महासागर, तो हिंद महासागर, प्रशांत महासागर, अंटार्कटिक महासागर या आर्कटिक महासागर। तो आपका राइट आंसर जो हो जाता है वो प्रशांत महासागर हो जाता है, यानी विश्व का सबसे गहरा महासागर कौन हो जाता है, तो प्रशांत महासागर। अगर हम बात करें तो 4200 मीटर, कितना मीटर की औसत गहराई के साथ सबसे गहरा महासागर है। अगर गहराई की बात की जाए तो कितना है, 4200 मीटर, ठीक है, तो याद रखिएगा। उसके बाद आपका हो जाता है नासा की स्थापना हुई, तो नासा की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में, उन्नीस सौ उनसठ में, उन्नीस सौ सत्तावन में या उन्नीस सौ छप्पन में। तो नासा की स्थापना की अगर बात की जाए तो 29 जुलाई कब हुआ था, क्योंकि इस तरह का भी क्वेश्चन पूछा जाता है, क्योंकि ये जैसे कि मंथ भी पूछ लिया जाते हैं ना, तो 29 जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन यानी 58, 1958। और यहाँ पे जो ऑप्शन में दिए हैं वो 1956 दिए हैं, जो आपका गलत हो जाता है। यहाँ पे आ ऑप्शन आपका राइट हो जाता है, तो उन्नीस सौ अट्ठावन ये राइट है, ठीक है, आ ऑप्शन आपका राइट है। उसके बाद क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नगर पंचायत का कार्यकाल होता है कितना होता है, तो 3 वर्ष, 4 वर्ष, 5 वर्ष या 6 वर्ष होता है। तो आपका आंसर हो जाता है 5 वर्ष, यानी कि आपका सा ऑप्शन राइट है। नगर निगम का सर्वोच्च निर्वाचित पदाधिकारी कहलाता है, तो सदस्य, अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, मेयर। तो आंसर है आपका मेयर, यानी द ऑप्शन राइट है। महात्मा बुद्ध को महापरिनिर्वाण किस स्थान पर प्राप्त हुआ था, तो कहाँ पर प्राप्त हुआ था, तो वैशाली में, कौशाम्बी में, कुशीनगर या गृह यानी राजगृह। तो आंसर आपका कुशीनगर हो जाता है, यानी कि आपका सा ऑप्शन राइट हो जाता है, ठीक है ना। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन आपका हो जाता है, क्वेश्चन है नेक्स्ट, संसार का पहला पालतू पशु कौन था, है ना? घोड़ा, कुत्ता, गाय, बकरी। तो पालतू ये सभी बनाए गए, लेकिन सबसे पहले किसको पालतू बनाया गया? तो कुत्ते को पालतू बनाया गया, यानी कि आपका जो बा ऑप्शन है वो आपका राइट हो जाता है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन आपका हो जाता है पहिए का आविष्कार हुआ। देखिए रिपीट क्वेश्चन है, है ना। तो पहिए का आविष्कार कब हुआ? तो आपका पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, या आपका हो जाता है नव पाषाण काल, या आपका हो जाता है धातु काल। तो इसमें आपका नव पाषाण काल यानी कि सा ऑप्शन आपका राइट है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेसोपोटामिया की सभ्यता का जन्म हुआ था। नील नदी की घाटी, सिंधु नदी की घाटी, यांग सिटी क्यांग नदी की घाटी, दजला फरात नदी की घाटी। तो कहाँ? तो इसमें आपका जो आंसर हो जाता है वो दजला फरात नदी की घाटी, ये आपका आंसर हो जाता है। पिरामिड किस देश में है? तो यूनान, रोम, मिस्र या सऊदी अरब। तो आपका जो आंसर हो जाता है वो मिस्र, यानी कि सा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। ठीक है, अब यहाँ पे है जैन धर्म के संस्थापक थे गौतम बुद्ध, महावीर स्वामी, ऋषभ या पार्श्वनाथ। अब यहाँ पे थोड़ी सी कंफ्यूजन हो जाती है। महावीर स्वामी आपने ज़्यादा पढ़ा है, ठीक है ना, क्योंकि इन्होंने ज़्यादा इस पे वर्क किया, इनके इनका बहुत ज़्यादा नाम है, यानी कि जैन धर्म का नाम आया तो महावीर स्वामी का नाम पहले आया, ठीक है। लेकिन जैन धर्म के संस्थापक की बात हो रही है, ठीक है, तो संस्थापक हो जाते हैं ऋषभदेव, ठीक है। और अगर बात की जाए तो आदिनाथ को भी माना जाता है। तो इस तरह से आपका सा ऑप्शन राइट है। अगर तेईसवें तीर्थकर की बात हो तब महावीर स्वामी हैं, लेकिन अगर संस्थापक की बात की जाए तो ऋषभदेव। तो इस तरह के क्वेश्चन थोड़े से कंफ्यूजन वाले होते हैं, हालांकि चीज़ें अगर क्लियर हैं, कोई डाउट नहीं है तो हर चीज़ सही रहेगी, है ना। भारत का सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य तो महाराष्ट्र, पंजाब, बिहार, उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश के लगभग 200 मिलियन लोगों के साथ देश में सबसे अधिक आबादी वाला राज्य है। तो यानी आपको आंसर मिल गया उत्तर प्रदेश, है ना। फिर उसके बाद आपका हो जाता है भारतीय लोकतंत्र के समक्ष चुनौती है गुटनिरपेक्षता, धर्मनिरपेक्षता, सांप्रदायिकता और उपयुक्त में से कोई नहीं। तो उपयुक्त में से कोई नहीं, ये तो आपका नहीं है, ये आपका नहीं है। अब बात कर लेते हैं तो संप्रदायवाद ये हो जाता है, जातिवाद, क्षेत्रवाद, गरीबी, हिंसा, अपराधीकरण, क्षेत्रीय विभिन्नताएं, अशिक्षा। सबसे ज्यादा अगर है तो अशिक्षा, लोग शिक्षित नहीं हैं, तो इससे भी बहुत बड़ी इसमें क्या है, चुनौती है, है ना, भारतीय लोकतंत्र के समक्ष चुनौती है। और सामाजिक और आर्थिक विषमता और जनसंख्या वृद्धि, ये सभी हो जाते हैं। तो ये सभी चीज़ों में एक चीज़ आपकी यहाँ पे आ गई, सांप्रदायिकता, तो यही आपका ऑप्शन राइट हो जाता है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पृथ्वी के निकट कौन सा ग्रह स्थित है? तो शुक्र, बुध, मंगल या बृहस्पति। तो शुक्र पृथ्वी का क्या है? निकटतम ग्रह है। कौन है? तो शुक्र हो जाता है। और ये रात के आकाश का सबसे चमकीला ग्रह है। बुध ग्रह सूर्य के सबसे क्या है? तो सबसे नजदीक है। ठीक, हड़प्पा के निवासी किस युग में थे? तो उत्तर पाषाण युग में या कांस्य युग में या लोह युग में या ताम्र पाषाण युग में थे। तो आंसर आपका हो जाता है कांस्य युग, यानी कि आपका बा ऑप्शन और राइट हो जाता है। ठीक है ना। तो हड़प्पा सभ्यता कैसी थी? तो एक कांस्य युग की सभ्यता थी जो 2500, कब? तो 2500 से 1700 ईसा पूर्व तक, कब? तो 1700 ईसा पूर्व तक दक्षिण एशिया के उत्तर पश्चिम भाग में मौजूद थी। ठीक है ना। उसके बाद क्वेश्चन आपका हो जाता है, वेद का शाब्दिक अर्थ है तो पवित्र ज्ञान, पूजा पाठ, ईश्वर की स्तुति। तो इसमें वेद शब्द किससे बना है? तो वेद शब्द विद धातु से बना है। किससे बना है? वेद शब्द विद धातु से बना है। ठीक है ना, विद धातु से बना है और जिसका अर्थ है ज्ञान। अब आपको आंसर मिल गया, देखिए ज्ञान, ठीक है ना। और ज्ञान, विचार, सत्ता एवं लाभ, अगर कहीं पे ज्ञान आ जाए, कहीं पे सत्ता आ जाए, कहीं पे लाभ आ जाए, है ना, तो ये है इनसे बना है, यानी ज्ञान, विचार, सत्ता एवं लाभ, जिसका अर्थ ये हो जाता है। और ज्ञान का दूसरा नाम ही वेद है। क्या है? ज्ञान का दूसरा नाम ही, ज्ञान का दूसरा नाम ही वेद है। दूसरा नाम ही क्या है? तो वेद हो जाता है। तो इस तरह से आपका वेद और ज्ञान यानी बा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। ठीक है, भारत का सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य है, कौन सा राज्य है? तो केरल, गोवा, गुजरात, तमिलनाडु। तो इसमें आपका गुजरात हो जाता है। ठीक है ना, गुजरात हो जाता है। और राज्य की लगभग 1214 किलोमीटर की लंबी तटरेखा पश्चिम में अरब सागर से लगती है। ठीक है, तो इस तरह से आपका सा ऑप्शन राइट हो जाता है। क्वेश्चन आपका है, लास्ट क्वेश्चन है आज की सीरीज का, केनियन दर्रा का निर्माण होता है नदी द्वारा, हवा द्वारा, ग्लेशियर द्वारा या समुद्री लहरों द्वारा। तो सबसे पहले इसको समझ लेते हैं, उसके बाद इस पर टिक करते हैं। तो प्रारंभिक अवस्था में क्या होता है कि नदी जो है वो मुख्य रूप से घाटी का नीचे की ओर कटाव करती है। कौन कटाव करता है? तो नदी जो है वो कटाव करती है। ठीक है ना, नदी क्या करती है? तो कटाव करती है। यानी कहने का मतलब ये है वो धावधर अपघर्षण अथवा अधोगामी कटान द्वारा नदी अपने तल को गहरा करती है। नदी क्या करती है, जो उसका तल होता है उसको वो गहरा करती है, यानी उसको गहरा कर रही है। जहाँ घाटी को गहरा करने की प्रक्रिया तेज हो जाती है वहाँ क्या होता है, वहाँ गार्ज या कैनियन का निर्माण होता है। अब आपको आंसर तो मिल ही गया होगा, यानी कि आंसर क्या हो सकता है, तो नदी द्वारा, यानी आ ऑप्शन आपका राइट हो जाता है, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स आज का सेशन यहीं पे कंप्लीट होता है। I hope आपको सेशन अच्छा लगा होगा। अगर सेशन अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप चैनल पर अभी आए, अभी आपने विजिट किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि इससे आपको नोटिफिकेशन मिल जाती है और जब नोटिफिकेशन मिल जाती है तो आप इजीली तरीके से क्लास को अटेंड कर लेते हैं, ठीक है ना। वैसे आपको क्या करना होता है, सर्च करना रहता है।